हमारी इस कथा का शुभारंब होता है महराश के यवत माल से यवत माल में एक दमपत्ती रहते थे जिनका नाम था श्री नटराजनदी और श्री मतीद प्रतिवा देवीजी उनके तीन संदाने थी दो पुत्री एम एक पुत्र पुत्र का नाम सुनीर कुमार था सुनीर कुमार अध्भुत और विरक्षर वालत पालकाल से ही सुनीर कुमार का मन खेल खिलोनों बच्चों के साथ खेलने में नहीं लगता था उसका मन तो प्रभुके श्री चर्णों में रमा था वो अपना अधितर समय मंदिरों में गुजारता था भगवान के आगे हाथ जोड़के बैठना उन्हें बेहर पसंद था वो मन ही मन और कभी कभी तो अपनी तोतली भाषा में भी रभुसे पूप बाते दिया करते हैं बालकी इस विलक्षरता को देखकर माता पिता का अर्चंबित होना बड़ा सभाविक था सुनील के माता-पिता बहुत इस चीज़ को लेके परिशान रहते थे व्यठित रहते थे कि ये बालक आम बच्चों की तरह वेभार क्यों नहीं करते हैं उनको ये लगता था कहीं न कहीं उनके मन में ये दर वीरे वीरे समाने लगा था कि कहीं मेरा बालक साधू ना बन जाए उनका डर सत्य साधित हुआ है क्योंकि साथ वर्ज की अलप आयू में ही आखिरकार सुनील ने अपने गहर का त्याब कर दियुक्त कि बालक के लिए ये निर्णय आसान नहीं था ये निर्णय बालक के लिए बहुत कठिन साबित हुआ कभी मंदिर कभी जंगर कभी वन और कभी कंदराओं में ये बालक भटकता रहा है लेकिन शायद प्रभू को कुछ और ही मन्जूर था इसलिए उन्होंने कृपा की और एक दिन नतीत तट पर इस बालक की भेट होती है एक सादू से हरियों तत्सद हरियों तत्सद हरियों तत्सद हरियों तत्सद ये सादू कोई और नहीं बलके महानसंत स्वामी सनीर्दास जी महराश्ट इस बालक के चेहरे पर एक अलौकित पेश को देखकर सनीर्दास जी इससे बहुत प्रभावित हुए उस बालक की मीखी वाणी ने समीर्दास जी का मन मोह लिया उन्होंने उस बालक को अपनी शरणे ले लिया और अपना शिष्य बना लिया समीर्दास जी उस बालक को लेकर मयां पहुँचे और उसके बाद में उन्होंने काम्याथ्य देवी मंदिर में एक लंबे समय उस बालक से जब तक भ्यान योग और तंत्र की अद्वत आदना कराई और अपनी इन साधनाओं में फारंगत होकर जब उनका ये शिष्य एक दिफ्य रूप राप्त करके जब तयार हुआ तो उन्होंने उसको एक जन कल्याण और जन हित के लिए पेरित किया और कहा कि जाओ आज से तुमारा नया जीवन प्रारंब होता है एक नए नाम के साथ और ये नया नाम था श्री पेमा साई जब वो नन्ना बालक मयांग और कामाख्या देवी की परिक्रमा करके वहां पे साधना करके वहां की पूर्ण यात्रा करने के पश्चाथ जब वो वयस्क होने के बाद जब वो यवत माल पहुँचे तो वो एक महान संत का रूप वहन कर चुके थे और उस महान संत का नाम था फूजिश संत श्री पेमा साई जी महराज श्री हरी हर गुरु देवन मामी आनंद रूप सकल गुर्ण स्वामी श्री हरी हर गुरु देवन मामी आनंद रूप सकल गुर्ण स्वामी आप देखना चाहेंगे उनके चमतकात आएए हम आपको लेके चलते हैं सीदे सीदे संत श्री पेमा साई जी महराज के दर्वार में